प्रेस दी बेल आइकन निवर मिसन अपडेट फ्रॉम स्टूरेंट खवरी इंडिया में या फिर आप बोल सकते हो कि टॉप के कौन से ब्रांचेस हैं इंडिया में तो उनके बारे में आज हम लोग डिसकस करने वाले तो दोस्तों उससे पहले में बता दूँ आपको की ब्रांच अगर आप लोग चूज कर रहे हो क्योंकि बहुत बच्चे तो इसमें ह इसमें ब्रांच देखनी चाहिए या फिर बेस्ट कॉलेज वगेरा देखना चाहिए तो उसमें भी कनफ्यूज रहते हैं कि बुलते हैं कि CS का अगर स्कूप जादा है या IT का जादा स्कूप है तो लोग किसी भी कॉलेज के मिल जाएगा तो हम लोग उसमें जा सकते है उस एक्मॉस्फियर अच्छा होना चाहिए तभी आप लोग कुछ सीख सकते हो किसी भी फिल्ड में जाने से पहले तो ये आपके लिए में एक टिप हो गई तो ये चीज ध्यान में रखना ये इसका इसकोप जादा है ये लेना है हमको तो किसी भी कॉलेज से ले ले या क्या एक स्वियर भी बहुत इंगर रखता है तो एक अच्छा कॉलेज चूर्ण अच्छा करना बहुत इंपोर्टेंट है आपके लिए क्योंकि अभी जेए कि सेकेंड काउंस्लिंग भी हो गई है कॉलेज से लिए के ब्रांच काउंस्लिंग में दी होने वाली है फर्स तो होई कि कौन कौन सी best branches हैं तो ये बता दो कि government sector में अगर आप चाना चाते हो क्योंकि चार साल लगवर आप beta कर रहे हो किसी भी branch से अगर आप chemical engineering से भी कर रहे हो तो scope उसका भी है या फिर आप किसी भी branch से कर रहे हो जो भी branches रहती है engineering की field में तो हर किसी का scope रहता है अगर आप अपना best दे रहे हो तो क्योंकि लोग उसी को hire करते है अगर आप जैसे मैंने बता है chemical engineering अगर ले रहे हो आप तो आपको hire ही वो लोग करेंगे कि अगर आप best होगे तो अगर आप अपनी field में best काम करोगे तब ही आप हाय किये जाओगे नहीं तो ऐसा फिर तो scope का वो बतला भी नहीं हुआ लेकिन ऐसा माना जाता है कि government sector में अगर आपको जाना है तो सेवेल electrical mechanical का जाधा scope रहता है लेकिन अगर आपको abroad जाना है या फिर अगर आपको private sector में काम करना है मतलब में ली software skills अच्छी है यह से बोल सकते हो तो आप CS में ले सकते हो admission उस branch में जा सकते हो लेकिन अगर आपको private sector में ली automobile industries में जाना है क्योंकि उसका scope जादा है तो मैंने previous video में बताया था जिसमें मैंने mention किया था कि mechanical में कैसा है mechanical कैसा branch है CS mechanical में क्या difference होता है क्या क्या किसको कैसे choose करना चाहिए तो उसमें भी बताया था कि auto mobile industry में जादा scope है तो उसके लिए mechanical आप choose कर सकते हो वो branch अच्छी है तो mainly मैंने बता दी इसमें कि 3-4 branches के बारे में कि कौन से सेक्टर में आपको जाना है तो वो branch अच्छी है लेकि यह डिपेंड करता है आपके ऊपर क्योंकि चार साल के बाद आप किस में बैठना चाते हो government फील में जाना चाते हो कि private फील में जाना चाते हो मतलब private companies में जाना चाते हो private sector में जाना तो वो चीज आपके उपर डिपेंड करती है तो वो चीज ध्यान में रखना कुछ बच्चे ये भी बोलते हैं कि हम लोगों को जैसे कि मेकैनिकल नहीं मिल रहा है तो हम लोग उसके जो वो तो एक ब्रॉड आप बोल सकते ब्रांच हो गई उसके अंदर भी आ जाती है जैसे क अगर आप कर रहे हो तो अलग-अग फील में आप ऐसे जा सकते हो आप इसी आटो मोबैल इंडास्ट्री से से रेलेटे लेकर अगर आप स्पेसिए ऑच को उत्की पास एंड़ आप उप्लिट कर लिए बहुत सारी चीजेंड बिल जाती आ आप अगल जा सकते हैं लेकिन अ कंपनी में जाओगे उसी ही फिल्ड में आगे बढ़ोगे तो वो चीज भी धान में रखनी होती है कि ब्रॉड एक्सपेक्ट में ही जादा मतलब धान देना कभी भी आइडमिशन लेने से पहले बाकी प्लेस्मेंट वगहरा आते हैं बैने पहले ही बताया कि स्कोप हर चीज क है अगर आप केमिकल ले रहो कुछ भी ले रहा हो तो हर चीज का स्कूप है कॉलेज भी बहुत माइने रखता है लेकिन अगर कोई बच्चे बोलते है कि हमको एंटर्प्रेनियोर बनना है आगे चलके उस फिल्ड में जाना है तो उसके लिए भी आपको एटमोस्फियर देली से कर रहे हो तो भी वो तो ऑफ्विस की बाता है आया आइटी है तो उसका भी अच्छा हो गए लेकिन टेक स्टायल इंजीनिरिंग बागी जो ब्रांचे से थोड़ी लो मानी जाती है कहीं न कहीं तो उसे अगर आप कर रहे हो तो वो चीज आ जाएगी लेकिन अगर आप entrepreneur में जाना चाहते हो तो bits, planning, opt करना उसमें आप IIT, Delhi ही opt करना क्योंकि उसमें ही आपको textile industry और ये सब के बारे में ही सिखाया जाएगा जिसमें आप लोग आगे जाना चाहते हो तो ये सब भी ध्यान रखना कि आपको आगे क्या करना है चार साल के बाद मैंने प्रिवेस वीडियो में डिफरेंसेज भी काई ब्रांचेज के बता हैं जैसे कि CS IT के बारे में बता चुकी हूँ CS Mechanical के बारे में बता चुकी हूँ कौन सा अच्छा है कैसी opportunity आती है job opportunity उन सब के बारे में भी कवर कर चुकी हूँ मैं वीडियो में तो आप लोग वीडियो में भी जाके पूरी information ले सकते हो पूरी information उसमें क्योंकि मैंने detail में बताई हूई है और भी अगर कोई doubt हो कोई queries हो तो नीचे comment करना या किसी और चीज से related information चाहिए हो आप लोग comment करना उसके ऊपर भी हम लोग वीडियो जल से जल upload करेंगे and stay tune with us guys